पेट में अलसर हो जाना अचानक से पेट में दर्द मैसूस हो रहा है आपको लग रहा है कि कुछ जलन जैसा लग रहा है पेट में अलसर हो चुके होते हैं गाव हो चुके हैं उनको बिल्कुल सही करता है इसके उपर मेरे और भी वीडियो बने हुए हैं आप चाहे तो उनको भी देख सकते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं रीजन की रेमेडिक और रिमो की पेट में अलसर होने के बहुत सारे कारण होते हैं अगर कोई भी वेक्ति मेर्च मसालों का प्रियोग जादा करते हैं तो उनके पेट के अंदर गाओ बनने लगते हैं इस तरह से फोडे बनने लगते हैं और फूटने लगते हैं जिसकी वज़़े से पूरा एसिड जो होता है उनका वो बहां निकलने लगता है जिसके देता है या फिर आपको कब्ज देता है अगर किसी को बैक्टेरियल इंफेक्शन हो जाता है जैसे बारिश का मोसम आया आपने पानी सही रंका नहीं लिया या फिर हातों को साफ नहीं किया तो किसी भी कारण से अगर आपको बैक्टेरियल संक्रमन हो जाता है तो भी पेट के अगर किसी भी प्रकार का दर्द होता है और मेडिसीन का प्रयोग जादा करते हैं ऐसे में क्या होता है कि साइट डिफेक्ट देता है और पहिट के अंदर गाव हो जाते हैं अलसर बढ़ने लगते हैं चोटे-चोटे रूप में बनते हैं फिर बात में फैल ले लगते हैं तो और प्रक्षन देखने को मिल सकते हैं जैसे पेट में दर्द मैसूस हो सकता है, खट्टी डखारे आ सकते हैं, खाना सरी डंग से पच्टा नहीं होगा, आपको गेस बहु जादा बंती होगी, पेट के अंदर फूला फूला मैसूस होता है, जलन जैसा लगता है, और इसी तरह उस पर भी मेरे काफी सारे वीडियो हैं आप उनको भी देख सकते हैं लेकिन अगर आपको पेट के अंदर अलसर की वजह से ही दिक्कत हो री चाहिए लेकिन अगर आपके पेट के अंदर अलसर है तो सोफ का पानी बना कर आपको जरूर लेना चाहिए इसी कैसे बनाना है आपको क्या करना है एक लीटर पानी लेना है पान से साथ चम्ब छोटी वाली उसके अंदर डाल देनी है सोफ और पानी को अच्छे से बोई कर लेना है फिर पानी को ठंडा कर लेना है और इसी पानी को दिन बर आपको लेना है इस पानी को प्रक्रति अगर आपके अन्बैंस हो चुकी होती है तो उस पर भी काम करेगा गाव को धीरे-धीरे करके भढ़ देगा और पेट में जो जलन हो रहती है उसको सही करेगा यानि कि पैट को डेटोक्स करने का काम भी करता है तो आप लीजिए अगर आपके पैट के अंदर जादा होती है इस पानी को आप सुबर से लेकर शाम तक पी सकते हैं जितना आपको अच्छा लगता है उतना इस पानी को आप लीजिए ताकि आपके पैट के अलसर को आप बिल्कुल नेचुरल तरीके से सही कर सके इसमें काफी सारे विटामिन्स होते हैं इंफलेमेंटरी ज़रू परहेज करें जैसे खटी सेवन ना करें आज़िकल बढ़ाता है मिर्च भी जन्क्रम पैदा करते हैं गाव को बंढ़ने नहीं दिलते तो मिर्च मसालों को पेकिट वाले आइटम को बिल्कुल नहीं खाना है इस तरह से आप अगर कुछ परहेज करते हैं, कुछ ध्यान रखते हैं तो आपकी इस अंक्रमत जल्दी से ठीक हो जाता है अगर जानकारी कुछ यूस्पूल रही है तो सभी के साथ जरू शेक करें मिलते हैं फिर लेक जानकारी के साथ में थैंक्यू सो मच